नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग 15 फरवरी 2022 के डेली न्यूज अनलेसिस कर इंटरफेस डिसकेशन में आपका स्वागत है कौन-कौन से इंपॉर्टन न्यूज देखेंगे आज तो इंडिया ने एगरी कल्चरल सेस को कुरूड पॉर्म ओयल पे कम किया एक तो इंडिया न्यूज देखेंगे दूसरा हमारे यहां पर जो कोविट पॉजिटिविटी रेट है अगर आप देखो तो कुछ हफ्ते पहले ही चले जाएं तो 300 से जादा ऐसी डिस्टिक्स थी जहां पर कोविट पॉजिटिविटी रेट 10% से जादा था तो कोविट 19 के incidence इंडिया के अंदर कम हो रहा है देखें तो अच्छी न्यूज है फिर जारखंड में डिस्टिक्ट के लेवल पे जॉब अपॉइंट्मेंट के लिए दो डिस्टिक्स में भोजपूरी और मगही भाषा को मैंडेटरी किया गया था अब भोजपूरी और मगही भाषा के बेसिस पे डिस्टिक्ट के लेवल के competitive exams में जब requirement रखी गई तो जारखंड के अंदर बवाल होने लगा प्रोटेस्ट होने लगे ये क्यों हो रहे हैं इसको समझने कोशिश करेंगे फिर इंडिया में जो shallot का export है वो all time high ये शैलिट मतलब जो छोटे वाले गोल गोल से प्याज होते है इनको आप शैलिट बोलते है वो भी प्याज नॉर्मल कर जो प्याज होता है ऑनियन होता है थुढ़ा बड़ा होता है एक छोटा प्याज आता है गोल गोल सा उसको आप शैलिट बोलते हो, तो इसके एक्सपोर्ट बहुत हाई हो गए, दूसरा, टर्की के प्रेजडेंट अर्डोगन साहब, यह पहुंच जा है योई में, और योई जाके ओवराल रिष्टे स्थापित कर रहे हैं, अब तर्की की एकनॉमिक हालत खराब है, ठीके न, अब अर्ड कोविड रिस्टिक्शन को लेके है, वैक्सिनेशन के रिस्पेक्ट में है, तो इस प्रोटेस्ट में रिसेंटली जस्टिन टूडो ने क्या डिसीजन लिया है, इमर्जेंसी इंपोस की गई है, कैनेडा के अंदर, ओवराल जो कुछ भी यहां पर हुआ है, उसके बारे में तेलिग्राम ग्रूप पे आपको इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडियोफ मिल जाएगी, and if possible for you friends, please click the join button, that is specifically very helpful, आज का word of the day देख लेते हैं, परेम्टरी, परेम्टरी मतलब इंसिस्टिंग और इमिजेट अटेंशन और ओबीडियन्स, मतलब इमिजेट अटेंशन यह जो भी कह रहे हैं, तुरंथ कर दो, especially in a brusically imperious way, just do it, मतलब जबरदस्ति आपसे overall किसी भी चीज़ को तुरंथ करने को बोला जा रहा है, इसको आप बोलते हो, परेम्टरी, ठीक है ना भई? मतलब अगर दस टेस्ट हो रहे हैं, तो एक positive निकल रहा है, मतलब अगर दस टेस्ट हो रहे हैं, तो एक positive निकल रहा है, मतलब करोना वाइरस का infection देश में घट रहा है, ऐसा जो latest data health ministry का वो दिखा रहा है, अगर देखा जाए, तो अभी से लगबग दो हफते पहले, 388 districts थी हैं ऐसी हमारे देश में, जहाँ पे weekly positivity rate करोना का 10% से ज़्यादा है, अब लगबग 100 हैं, जब high positivity rate होता है करोना का, मतल अब कम ऐसी district निकल के आ रहे हैं, जहाँ पे test positivity rate 10% से ज़्यादा है, इसका मतलब करोना के cases यहाँ पे कम हो रहा है, देखा जाया तू recently, 44,877 cases दिन में आए, जो कि एक अच्छा नंबर है, जो कि 4 जनवरी को आए थे 50,000 से ज़्यादा cases, लगबग 58,097 cases, और उसके बाद स जिस दिन 50,000 से कम cases निकल के आए हैं, तो overall आप कह सकते हो, यह अच्छी ख़बर है, संडे को, जो हमारा test positivity rate था, मतलब परसों की बात कह लीजे, तो आज Tuesday वाले दिन में वीडियो रिकॉर्ड करहों, तो संडे को daily test positivity rate था 3.17%, मतलब 100 लोगों का test किया, ठीक है, तो 3.17 संडे को test positivity rate 348 था, 3.48%, और संडे को था 3.17%, फिर आगे देखते हैं, अदर national weekly positivity rate for 4.46% और संडे, तो देखो, पिछले हपते में जो weekly test positivity rate था national, वो था 10.2%, और अभी इस हपते में जब संडे को खतम हुआ, तब कितना है 4.46%, इंडिया का जो active quest load है, कोरूना का 5,37,045 लोग तो basically देखा जाए, तो इंडिया के अंदर इस समय पे active कोरूना पेशेंट से 5,37,000, पिछले हपते में से 12,25,000, तो no doubt हमारा active case load घटा है, active case load मतलब इस समय पे total कितने लोगों को कोरूना है, और total अगर कम लोगों को कोरूना होगा, तो हमारे health infrastructure के उपर कम pressure पड़ेगा, य यहाँ पे positivity rate कोरूना का 10% से जादा है, मतलब राजस्थान, केरला, महराष्ट और नाचल परदेश में जुरम, यह पांच ऐसे states हैं, जिनमें 10 से जादा रिस्टिक्ट्ट में COVID positivity rate 10% से जादा निकलके, RIGSB बटू, health में न्यूज़ आपको घामाएगी, अगली न्यूज the center cuts agricultural cess on crude palm oil, तो भाई, केंदर की सरकार ने agricultural cess को crude palm oil पर कम कर दिया है, 7.5% से घटा के 5% कर दिया गया, याद रखेगा, crude palm oil पर किया गया है, crude palm oil एडिबल नहीं होता है, खाने पीने लाइग नहीं होता है, यह crude palm oil इंडिया के इंदर import होता है, फिर जो हमारे agricultural oil refiner से, उनके पास पाम औयल में कर दिया है और फिर इडिबल पाम बनाते हैं इसके holds the market में विडिगता है तो भाई क्रूड पाम ऊयल के ओपर यह एकरी कलश्राल से कर दिया है कम कोब बेसिकली यह एकरी कब्चुनल्स क्या होता है इसका फुल फॉर्म है एग्रिकल्चर इंफ्रस्ट्रक्चर और डेवलोप्मेंट सेस देखिए इंडिया के अंदर जो सामान इंपोर्ट होता है उसके ओपर लगाई जाती है बेसिक कस्टम डूटी और इस कस्टम डूटी का जितना आमान निकल के आता है इसके ओपर लगाई जाता है अग्रिकल्चर इंफ्रस्ट्रक्चर और डेवलोप्मेंट सेस इसके थू जो पैसा आता है वो पूरा का पूरा के अंदर सरकार अपने पास रखती है लेकिन SES के अंदर जो पैसा आता है वो पूरा का पूरा केंदर सरकार अपने एसाब से खतम करती है और पिछले कुछ दिनों में, पिछले कुछ सालों में केंदर की सरकार SES बढ़ा रही है ऐसा इसके उपर इल्जाम भी लगा जा रहा है बरहाल वो यहाँ पे टॉपिक नहीं है यहाँ पे अगरी कल्चर, इंफरास्ट्रक्चर एंड डवलप्मेंट सेस के थूँ जो भी पैसा कलेक्ट किया जाता है उससे पूरे इंडिया में agriculture sector में infrastructure development करने कोशिश करती है infrastructure लो develop करना agriculture sector के बहुत सारे अलग-अलग projects को execute करना ये काम है इस AIDC से आए हुए पैसे का ठीक है भाई यही पैसा यहाँ पे कम किया गया है crude palm oil के उपर 60.5 टकाय से कम करके AIDC कर दिया गया है 5% तो इससे क्या होगा कि इंडिया के अंदर जो edible oil refiners है वो overall इस crude palm oil को अपने पास लेंगे उसके ओपर further functioning करेंगे processing वगरा करेंगे और उस processing के तुरू finally जो end product बनके आएगा वो होगा आपका edible palm oil देखें crude palm oil अलग-अलग proportions में अलग-अलग प्रकार के oils को बनने में काम आता है हमारे पास market में बहुत प्रकार के edible oils मिलते हैं कड़वा तेल, कच्ची गहनी का तेल, आप कहलो refined हो गया, डालडा हो गया, घी हो गया, palm oil, olive oil तो इन सब प्रकार के oils को बनने में कुछ हद तक palm oil का प्रहुक होता है In fact, palm oil तो साबून ले लो, आपके food products ले लो, कोई जो आप कहते हैं कि shaving cream इस्तमाल करते हो, जो आप fish wash इस्तमाल करते हो, सब गया अंदर palm oil होता है तो palm oil crude के अगर उपर हम किसी भी प्रकार का tax कम कर रहे हैं, तो no doubt overall final market तो पहुंसते पहुंसते चीज़ें थोड़ी सस्ती हो सकती है अच्छा, एक बात याद रखेगा, crude palm oil के उपर import taxes कम है, refund palm oil के उपर नहीं है अब ही अगर आप crude palm oil, अब इस particular agriculture, मतलब इस tax के change के बाद अगर आप देखें, तो जो crude palm oil के उपर import tax लगता है total और जो refund palm oil के उपर लगता है, इसके बीच में फर्क है 8.25 प्रतिशत का मतलब refund point oil के उपर, palm oil के उपर 8.25 लगभग 8.5% ज्यादा tax लग रहा है crude palm oil से, चुकि देखे refund palm oil तो final product है, refund palm oil अब सीधे-सीधे market ने बेच सकते हो, लेकिन crude palm oil को refine करना पड़ेगा अब अगर हम ready-made product import करने लगेंगे, तो जो हमारे domestic oil refiners हैं, वो यहाँ पे overall sustainable नहीं हो पाएंगे, इसलिए crude palm oil के उपर, आप कहा लिजे, taxes कम किये गए हैं, ताकि जो हमारे domestic oil refiners हैं, उनको थोड़ा बहुत यहाँ पे security मिल सके, उनको यहाँ पे थोड़ा काम मिल सके, हमारी खुद की food processing industry थोड़ी बहुत यहाँ पे develop और sustainable हो सके, ठीक है, अगर देखा जाए तो पिछले कुछ महीनों में, edible oil prices के नाम बहुत ज़्यादा रहे हैं, 14 February 2022 का अगर आप data देखो, तो all India average retail price, groundnut oil का था लगबग 178.8 पर kg, mustard oil का था 189.2 पर kg, वानसपती का था 140.99 पर kg, soya oil का था 147.22 पर kg, sunflower oil का था 161.37 पर kg, palm oil का था 130.66 पर kg, तो कुल मिला के अगर आप देखो, तो पिछले साल के comparison में, इस साल के जो हमारे 6 edible oils हैं, इनके average retail prices, 10.05% से लेके 31.97% ज़ादा हैं, इसलिए यहाँ पे crude palm oil के उपर agricultural जो success है, वो कम किया गया है, अच्छा, अगर आप देखो, तो up to 30th of September 2022, इससे पहले भी कुछ steps लिए गया है, crude palm oil, crude soybean oil, crude sunflower oil, इनके उपर जो लगने वाली basic import duty है ना, उसको भी बहुत कम किया गया है, 0% किया गया है, अगर आप देखें, तो refined palm oil के उपर, जो import duty लगती है, वो ह 17.5%, जो कि यह ready-made products है, लेकिन जो crude products है, crude palm oil, crude soybean oil, crude sunflower oil, इनके उपर जो basic import duty लग रही है, वो 0%, तो मतलब edible oils को इंडिया के अंदर process करने के ecosystem को बनाने के लिए, जो crude input है, जो crude rod material है, जैसे crude palm oil हो गया, crude soybean oil हो गया, crude sunflower oil हो गया, इसको least tax देके, least basic custom duty देके, least agriculture infrastructure says देके, हम देश के अंदर import कर सकते हैं, फाइनली इससे final product बनाके, इंडियन मार्केटें बेज सकते हैं, कम दाम पर, और edible oils के दामों को stabilize करने के लिए भारसरकार ने और भी बहुत कुछ किया है, तीन फरवरी 2022 को भारसरकार ने का order issue किया थ जिसके चलते, essential commodities act के अंदर 30 जून 2022 तक stocking limits imposed की गई है, मतलब एक edible oil का dealer अपने पास कुछ minimum, कुछ maximum amount of edible oil के stocks ही रख सकता है, क्या होता है, जो बड़े बड़े विक्रेता होते हैं, वो edible oil की hoarding कर लेते हैं, उसको market में release नहीं करते हैं, तो उससे क्या होता है कि market में जो supply है, edible oil की कम हो जाती है, तो जब availability कम हो जाती है, तो चीज़ों के दाम बढ़ने रखते हैं, इसलिए कोई भी processor एक limit से ज़ादा अपने पास edible oil नहीं रखेगा, ऐसा essential commodities act के अंदर 3 फरवली 2022 को ही केंदर सरकार यहां पे नियम कानून निकाल चुकिए, चुकि hoarding होने लगेगी, स्टॉकिंग होने लगेगी, तो मार्केट में edible oil की unavailability हो जाएगी, जिससे उसके दाम artificially shoot कर जाएंगे, इसलिए Emissential Commodities Act 1955 को सरकार ने इन्वोक की है, जिस पर 2 और 3 वी नियूस आप उकाम हाईगी, नेक्स नियूस है, प्रोटेस्ट ब्रेकाउट इन जारकंड और भोज जाएंगे डिस्टिक्ट की level की नौकरियों के लिए, उन बच्चों के लिए जो की metric और intermediate पास हैं, अगर उनको दो दिस्टिक्स में district level की नौकरी चाहिए, तो उनको दो भाषा आने चाहिए, मगही और भोजपुरी, मगही और भोजपुरी में वो exam देके overall district की level की नौकरी आई नहीं और समझी ये statewide examination नहीं है यहाँ पे, एक तो होता है कि जारकंट की सरकार ने exam निकाला और जारकंट की सारे district में पूरे state में recruitment हो रहा है, नहीं, यहाँ पे केवल दो district के अंदर district के level की post के recruitment के लिए मगही और भोजपुरी, ये दो भाषाओं में आप paper attempt कर सकते हो ऐसा नियम कानूर निकाला गया था, 23 December को, और इसको लेके काफी भारी बवाल हो गया है जारकंट के अंदर, जारकंट के अंदर, regional language क्या है इनको लेके बवाल हो रहा है, दूसरा एक और issue जो simmering है जारकंट के अंदर, वो है कि भाई, आप जारकंट में domicile किसको दो गया, एक्चिल में यहां पे जारकंटी है कौन, पता होना चाहिए कि भाई, जारकंट बिहार से तूट के अलग हुआ है, जब 2000 में जारकंट बिहार से तूट के अलग हुआ था, तो जिनका पहले चीफ मिनिस्टर थे बाबूला मरांडी, इन्होंने क्या बोला, कि भाई, सबसे सरकार आई, अभी की जो JMM Government, इसने सब कमिटी बना रखी, पता करने के लिए, कौन डोमिसाइल रेजडेंट है, मतलब अभी तक, जारकंट के अंदर, इस चीज़ के ओपर पूरी तरीके से, कंसेंट नहीं आ पाया है कि, एक्चुली में जारकंटी है, कौन डोमिसाइल ठीके न, भोचपुरी और मगही, को रीजनल लेंग्विज का स्टेटस देके, इन दो भाषाओं के आधार पर एक्जाम कंड़क्ट करवा के, डिस्टिक लेवल की नौकरी को देने वाले डिसीजन के ओपर, पहले तु बोकारो, धनबाद में काफी बवाल हुआ, फिर गि यहां पे आप बिहार के लोगों को मत मिलाओ, देखिए भोचपुरी और मगही यह जो दो भाषा हैं, यह बिहार के लाके में बहुत बोली आती हैं, तो भिहार के लोग आके हमारी नौकरी ले जाएंगे, ऐसा जहरकंट के लोगों को लगता है, इसलिए ओवराल वो यहां यहां पर यह बवाल कर रहे हैं कि भाषा के आधार पर आप बाकी लोगों को क्यों यहां पर इंपोर्टेंस दे रहे हो, प्लस अगर आप देखो तो 2016 में जो CM रघुबर दास थे, वो एक रिलाक्स्ट डोमिसायल पॉलिसी लेकिया है, लेकिन इस रिलाक्स्ट डोमिसायल अगेंस्ट अपोजिशन बोलने लगा, क्यों बोलने लगा, जो कि इस रिलाक्स डोमिसायल पॉलिसी में, जो आसपास के स्टेट्स के लोग है, उनको भी जहारखंड का डोमिसायल मिल रहा था, तो जहारखंड के अंदर एक तपका ऐसा है, जो बहुत सदा जही बोलने वाले, मैथली बोलने वाले, अंगिका बोलने वाले, ये लोग भी जहारखंडी है, भले ये आसपास के बिहार के लाके के हैं, लेकिन इनको बिलकुल सेग्रिगेट करना यहाँ पे सही नहीं है, इनको भी मेंस्ट्रीम में मिलाना सही है, सोशल कोहेशन लाना स आप कहलो कि बिलकुल ही साइलो में चीज करो वह सही नहीं होगा अब अलग यूपॉइंट है कुछ लोग आप कहलो कि थोड़े ब्रॉड माइंड के होते हैं ब्रॉड माइंड के क्या हो सकता है उनको एक्स्ट्रा वोटर बेस चाहिए हो इसलिए वो डो मिसाइल दे रहे हो बहुत से रीजन्स हो सकते हैं वहाँ पर जीएस पेपर टू गौर्मेंट पॉलिसी इंशुस अराइजिंग आप देर इंप्लिमेंटेशन में चीजा पर काम आएगी मतलब जहारखन का एक्चुनी में है कॉन उनकी डो मिसाइल पॉलिसी भी आज तक पूरी फिक्स नहीं ह पाईए और भाषा को लेके तो बवाल वहां पे होई रहा है नेक्स्ट सीपी इंफ्लेशन जम्स टू 6.01 परसंट इंजनवरी 2020 तो इंडिया का हेड्लाइन इंफ्लेशन जिसको अब कंजूमर प्राइस इंडेक्स करते हो यह जनवरी 2022 में 6.01 परसंट पहुंच गया दिसं हेड्लाइन इंफ्लेशन आप कह सकते हो वह इंफ्लेशन जो कि रीटेल साइड पर होता है ओवराल लोगों के ओपर एफेक्ट डालता है फूड और एनरजी प्राइस को सीज़े सीज़े एफेक्ट करता है दिसंबर 2021 में 5.66 परसंट था अभी के लिए 6.01 परसंट पर 6.01 परसंट है तो on an average 5.7 परसंट विलाने के लिए फरवरी मार्च में इसको कम होना पड़ेगा अभी कम होगा नहीं होगा पता नहीं खास बात यहां पर यह है कि दिसंबर 2021 के रिस्पेक्ट में जनवरी 2022 में जो एडिबल ओयल का इंफलेशन है जो वेजीटेबल का इंफ 4.04 कम हुआ है वेन कमपेरिंग जनवरी 2022 विध दिसंबर 2021 अड़ेबल ओयल का इंफलेशन जनवरी 2022 में डिसंबर 2021 के Respective 1.5 परसंट कम हुआ है उसके बावजूद food inflation overall janvary 2022 मैं दिसंबर 2021 के comparison में हो गया है 5.43 cents janvary 2022 5.43 percent December 2021 में 4.05 तो नो डाउट कुछ पैरामीटर्स में जैसे वेजिटेबिल हो गया, डिबल ओयल हो गया, इंफ्लेशन कम हुआ है, बट ओवराल फूल इंफ्लेशन जादा हुआ है, और ओवराल देखे तो क्लाउधिंग, फोट वियर, हाउजिंग, मिसलेने से इन सब के दाम बड़े हैं, इसलिए जनवरी 2022 में जो इंफ्लेशन है, वो 6.01% नजर आ रहा है, हमारा जो रेंज है 2-6% का उसको ओवर्शूट कर चुका है, जी इस पर बथरी इंडियन इकनामी में न्यूज़ आप हो काम आएगी, नेक्स्ट इूस, इंडिया से शैलेट्स का एक्सपोर्ट is at an all time high, तो भाई, 2013 के रिस्पेक्ट में एक्चुली में इस फिगर को देखा जा रहा है, 2013 के रिस्पेक्ट में अब तक शैलेट्स का एक्सपोर्ट 487 बढ़ चुका है, शैलेट्स लगते कैसे हैं, तो यहाँ पर ओनियन वेराइटी आपको दिख रही है, ये ये येलो ओनियन दि ये स्वीट ओनियन और वाइट ओनियन ये सब बाहर की कंट्री में जादा खाय जाते हैं, अलाकि इंडिया में भी होते हैं, तो शैलेट्स का एक्सपोर्ट काफी बढ़ा है, अगर आप अप्रेल तो दिसंबर 2013 में देखो, तो शैलेट्स के एक्सपोर्ट से हमने दो मिलि परसंट, उनाटिड अरब एरिमिरेट्स में 67 परसंट और सिंगापूर में 5.8 परसंट, फिर इंडिया का पाइनेपल एक्सपोर्ट भी बढ़ा है, इंडिया का पाइनेपल एक्सपोर्ट ऑल्मूस्ट सो परसंट बढ़ा है, कब से कब तक अपरेल से दिसंबर 2013 में 1.63 मि पाइनेपल एक्सपोर्ट कहां कहां हुएं, तो अपरेल से दिसंबर 2021 में UAE में एक्सपोर्ट हुएं 32.2 परसंट, नेपाल में 22.7 परसंट, कतर में 16.6 परसंट, मालदीस में 13.2 परसंट, USA में 7.1 परसंट, इंडिया का मर्चेंडाइज एक्सपोर्ट का जो नंबर है वो का एक्सपोर्ट, कपड़ा हो, केमिकल हो, जाए वो ज्वहलरी हो, चाहा हो तेल प्रोडक्स हो, प्रेक्ट्लम प्रोडक्स हो, चाहे हो डायमंड्स हो, जो चीज भी हमें सामने दिख री, उसक dynam maintenant, मर्चेंडाइज, तो जनवरी 2021 में 27.54 बिलियन डोर का मर्चेंडダाइज जन्वरी 2022 में ये हो गया है 34.06 बिलियन डॉलर तो जन्वरी 2021 के comparison में जन्वरी 2022 में हमारे exports बढ़े हैं लगबग 23.69% से और ये नंबर जन्वरी 2020 में था जन्वरी 2020 में था कोरोना से पहले 25.85 बिलियन डॉलर तो no doubt कोरोना के बावजूद हमारे exports बढ़ रहे हैं अगर आप April to January 2021 का time period देखोगे तो इसमें हमने export किये हैं 335.44 बिलियन डॉलर के और यही April to January 2020-2021 के लिए जो exports थे वो थे 264.13 बिलियन डॉलर स्वरी 228.9 बिलियन डॉलर 2019 से 20 April January के लिए थे 264.13 तो कोरोना से पहले का April 2019 से लेके जनवरी 2020 के time period का export था 264.00 बिलियन डॉलर कोरोना गाने के बाद यह कम होगा और विसी बात है April 2020 से जनवरी 2021 तक हम केवल 228.00 बिलियन डॉलर का export करेंगे जो कि पिछले साल के 264.00 बिलियन डॉलर से कम है लेकिन fast forward to April 2021 तो जनवरी 2022 हमारे export बढ़े हैं 3.35 बिलियन डॉलर पे पहुंच गया तो no doubt कोरोना के pandemic के बावजूद हम exports में अपने आपको self sustainable रख पा रहे हैं और इसके लिए बहुत सी scheme यह बनाई है एक export monitoring desk बनाई गई है overall ठीक है न आप कहलो department of commerce के अंदर बहुत सारे ऐसे acts हैं जो कि outdated provisions को हटाते हैं one district one product scheme लागू की गई है government के दोरा जिसके चलते overall exports को competitive किया जा रहा है तो यह सब चीज़ें GS paper 2 marketing of agro products में नीज़ आपको काम आईगी next है भाई Canada PM Trudu invokes emergency powers तो आपको पता होना चाहिए कि Canada में जो truck drivers हैं उनका एक बड़ा भेंकर protest चल रहा है और इस प्रोटेस्ट ने काफी problem क्रेट कर दी बहुत सारी border crossings यहां पर ब्लॉक हो गई है downtown Ottawa यहां पर paralyzed हो गया है Justin Trudeau ने बोला कि military दो हम लोग use नहीं करेंगे लेकिन अपने आपको कुछ emergency powers दी हैं आपे इन emergency powers में चलते बहुत सारे truck drivers को यहां पर arrest कर लिया गया है और यह truck drivers में भी गजब कर दिया पिछले दो हफतों में hundreds of truck drivers ने ओटावा की streets को ब्लॉक कर रखा है Parliament Hill को besiege कर दिया है और रजवजय क्या है तो इन truck drivers के उपर पहली बार तो vaccine mandates लगाए गए इनके उपर compulsory vaccination ज़रूरी है बहुत सारे COVID precautions है movement को block किया गया है बहुत सारे लोग restaurants में नहीं जा सकते हैं अगर वो vaccinated नहीं है तो Canada के अंदर vaccination को लेके बहुत ज़ादा strict restrictions लगाए गए जिसके चलते overall लोग वहाँ पे शाहिए नाराज हो गए है और इसलिए यहाँ पे इतना भेंकर प्रोटेस्ट देखने को मिला और प्रोटेस्ट इतना खतरनाक था यह जो truck driver का प्रोटेस्ट इसको Freedom Convoy कहा जा रहा है बहुत सारी US-कनेडा की border crossings block हो गई Ambassador Bridge जो है ना जो कि Windsor Ontario को Detroit USA से जोडता है वो तक block हो गया था अना कि उसको finally Sunday को open कराया गया जब पुलिस ने आपे इंटर्वीन किया और प्रोटेस्टर्स को अरेस्ट किया गया इन फैक्ट ये प्रोटेस्ट इतने ज़ादा intense थे कि फेडरल एजेंसी और प्रोविंशल एजेंसी मतलब फेडरल सरकारें और प्रोविंशल सरकारें जैसे इंडिया में होता है ना केंदर और राज्ये ये आपस में एक दूसरे के साथ बहस रही थी कि किसकी responsibility इन प्रोटेस्ट को रोकना जो कि पहली बार तो डर ये था कि अगर प्रोटेस्ट को रोकोगे तो वाइलेंस हो सकता है दूसरा भाई अच्छा नहीं लगता अगर जरूस से ज़ादा प्रोटेस्टर्स को दबाओ तो election में problem आ सकती है आप देखी सकती हो इंडिया में farm प्रोटेस्ट में क्या हुआ और problem कहाती इन प्रोटेस्टर्स की इनका ये बोलना था कि भाई इस lockdown को बंद करो हमारे उपर एक limit से ज़्यादा restrictions मत लगाओ और जो right wing extremists हैं जो की vaccination के अगेंस्ट बोलते हैं वो इन प्रोटेस्ट को support कर रहे हैं जैसे की US में Donald Trump जैसे लोग और Fox News personalities जो की extremely right wing को belong करते हैं vaccination के अगेंस्ट बात करते हैं वो इन प्रोटेस्ट को support कर रहे हैं फिलाल के लिए ये issue थोड़ा sort out होता नजर आ रहा है हाला कि इस particular protest का effect भी पढ़ा है जो Ontario के premier है उन्होंने एक March को बोला कि इनकी province में ये जो requirement थी कि आपका vaccinated होना जरूरी है restaurant में जाने के लिए, gym में जाने के लिए sporting events में जाने के लिए इस requirement को हम अठा देंगे ये जो ambassador bridge था ये US और Canada के बीच में 25% trade को करता है General Motors, Ford, Toyota जैसे जो आटो मोकर्स हैं वो इसी particular जगह के trade के basis पे अपरेट करते थे finally यहाँ पर इस trade को फिर से शुरू किया गया दो हफते से ये blog पढ़ा हुआ था Canada में देखा जाए तो one of the strictest lockdown लगाया गया death rate है ना COVID-19 का वो America US से एक तिहाई है जदातर Canadians ने इस प्रकार के restrictions को support किया है लेकिन कभी-कभी इस प्रकार के instances भी हो जाते है जी इस पर बटू में यूज आपकाम आगी तरकी के President UAE गये है पहली बार एक decade में 2013 के बाद पहली बार ऐसा हुआ है कि तरकिश President UAE विजिट किये है रेसिप तैयब अर्दोगन साब गये और वो अबू धाबी के Crown Spins मुहम्मद बिन जायद अलनहयान से मिले ठीक है ये मुहम्मद बिन जायद अलनहयान अंकारा गये थे पिछले नवब्मर 2021 में और billions of dollars के investment और कहलो bilateral financial accord साइन हुए थे UAE और तरकी के बीच में issues और problems बढ़ गई थी जब Arab uprising हुई थी जब Libya में civil war चल रहा था और civil war में अलग-अलग players को UAE और तरकी सपोर्ट कर रहा था लेकिन finally तरकी में बहुत बड़ा economic terminal है और economically तरकी struggle कर रहा है आपको पता ही होगी कि तरकी की जो currency है लीरा वो इतनी ज़्यादा गिर गई थी कि overall लोग वहाँ पर तरहिमाम कर रहे थे UAE भी अपनी economic priorities को ज़्यादा importance दे रहा है अपने economic partners को बढ़ाने की कोशिश कर रहा है तो इसलिए दोनों ही countries के पास UAE और तरकी के पास reason है एक दूसरे के साथ engage करने का तो उन्होंने बातचीत किये कि bilateral trade को बढ़ाएंगे दोनों की countries अपनी economy को एक प्रकार का boost देंगे compliment करेंगे climate action पे काम करेंगे advanced technology, industry, health, agriculture defense industry corporation में भी letter of intent यहाँ पे sign हुआ है specifically looking to the fact कि Turkey बहुत सारे matters में Egypt और Saudi Arabia से clash करता हुआ नजर आ रहा है US से clash करता हुआ नजर आ रहा है और आपको पता होना चाहिए UAE, Egypt, Saudi Arabia और USA तीनों का बड़ा अच्छा partner तो ऐसे cases में Turkey और UAE की दोस्ती एक अच्छा sign है overall regional geopolitics के लिए इस region में शांती स्थापित करने के लिए ठीक है भाई, GS paper 2 international relations में news आपको काम आएगी है so thank you for watching friends जाद से जाद लोगों के साथ इस lecture को share करीगा instagram पर follow कर लिए telegram group join कर लिए दोनों ही चीजों कर लिए नीची description box में दिया हुआ है योप आपको lectures पसंद आ रहे हो good bye